यूजर्स अब गूगल की तरफ से मिलने वाले फ्री Storage का लुत्फ अब उठा नहीं पाएगा। पिछले साल गूगल ने घोषणा की थी कि वो जो है यूजर्स को फ्री में मिलने वाली अनलिमिटेड बैकअप Storage को बंद करने जा रहा है। जी हाँ, हम आपको बता दें एक बड़ी bad news, यूजर्स जो है अब गूगल की तरफ से मिलने वाले फ्री Storage का लुत्फ नहीं उठा पाएगा। पिछले साल गूगल ने घोषणा की थी कि वो जो है अब यूजर्स को फ्री में मिलने वाली अनलिमिटेड बैकअप Storage को बंद करने जा रहा है। अब गूगल आपको सिर्फ और सिर्फ पंद्रह जीबी ही फ्री स्पेस देगा और ज़्यादा स्पेस के लिए गूगल एक जून 2021 से आपसे चार्ज करेगा। यानी कि अगर आपको पंद्रह जीबी से ज़्यादा Storage चाहिए तो उसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन लेना होगा। जी हाँ, हम आपको जान यहाँ पर पूरी जानकारी देंगे कि आपको कितने का सब्सक्रिप्शन लेने पर कितना जीबी डेटा यहाँ सॉरी कितना जीबी Storage आपको यहाँ पर प्रोवाइड करेगा Google Photos. ठीक है, देखिए गूगल पर अब आपको पंद्रह जीबी से ज़्यादा स्पेस के लिए जो है गूगल के गूगल ऑन का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। इसमें आपको हंड्रेड जीबी के Storage के लिए डॉलर उन्नीस दशमलव नौ नौ यानी कि भारतीय करेंसी में लगभग चौदह सौ साठ रुपये का भुगतान करना होगा। दोस्तों, पहले क्या होता था कि आप जितना भी Storage जो है यूज़ करना यूज जो है आप कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ पर ऐसा नहीं होगा। अगर आप पंद्रह जीबी से ज़्यादा Storage को यूज़ करना चाहते हो तो उसके लिए आपको यहाँ पर चार्ज देना होगा। पहले क्या होता था कि जब जो है आप अपने फ़ोटोज़ को, वीडियोज़ को, फाइल्स को, पीडीएफ्स को, सारी चीज़ों को आप वहाँ पर अपलोड कर सकते थे। आ, आपको जो है वहाँ पर अपलोड करने के लिए जितना आपको जितना भी Storage वहाँ पर दिया जाता था उस Storage के लिए आपको किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं लगता था। लेकिन अब आपको यहाँ पर जो है चार्ज देना होगा। यहाँ पर साफ साफ बताया जा रहा है कि हंड्रेड जीबी के लिए आपको जो है डॉलर की बात अगर हम करें तो उन्नीस दशमलव नौ नौ डॉलर, और अगर ये, ये जो है अगर हम इसे इंडियन में कन्वर्ट करें, इंडियन करेंसी में, तो ये लगभग चौदह सौ साठ रुपये होगा। ऐसे में अगर आप अपनी मेमोरी को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो आपको अपनी पुरानी मेमोरीज को बचाए रखने के लिए उनको डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में सेव करना पड़ेगा। जी हाँ, इस बात को आप ज़रूर ध्यान दें। सबसे पहले हम आपको बता दें कि आप इसे डाउनलोड कैसे करेंगे। देखिए, ऐसे तो अपनी मीडिया फाइल्स को डाउनलोड करने के लिए कई तरीके हैं जो हम आपको यहाँ पर बताएंगे। देखिए, सबसे पहले आपको Google Photos ऐप पर जाना होगा और अपने गूगल अकाउंट में लॉगिन करना होगा। फिर आप जिस फोटो को डाउनलोड करना चाहते हैं उसे ओपन करें और जो है ऊपर दाहिने तरफ तीन डॉट्स पर क्लिक करें। उसके बाद डाउनलोड कर ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर के डाउनलोड कर पाएंगे आप। सारे फोटोज़ को सेलेक्ट करके डाउनलोड पर क्लिक करने पर गूगल आपके सारे फोटोज़ को जो है कंप्रेस कर एक जिप फाइल में बदल देगा। वही जिप फाइल आपको डाउनलोड के बाद मिलेगी।
यदि आपने अपने सारे फ़ोटोज़ को एल्बम के रूप में सॉर्ट कर रखा है तो फिर आपको एल्बम टैब के नीचे व्यू ऑल एल्बम पर क्लिक करना होगा। यहाँ आपका सारा एल्बम कलेक्शन दिखेगा। अब आप किसी भी एल्बम को सेलेक्ट कर तीन डॉट्स पर क्लिक करें और फिर डाउनलोड ऑल पर क्लिक करें। फिर आपको इस बार भी आपकी सारी फ़ोटोज़ यानी कि जिप फ़ाइल में डाउनलोड हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, अब हम आपको बताएँगे कैसे आप अपने सारे गूगल फोटोज़ को एक ही बार में डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए गूगल ने एक खास फीचर बनाया है, जिसका नाम है गूगल टेकआउट। यह एक ऐसा फीचर है जो आपको गूगल पर आपके सारे डाटा को एक्सपोर्ट करने की सुविधा देता है। यानी कि आपने कुछ भी सारा चीज़ अपलोड करके रखा है गूगल फोटोज़ में, उन सारी चीज़ों को आप एक ही साथ जो है एक्सपोर्ट कर सकते हैं, यानी कि आप उसे गैलरी में सेव कर सकते हैं। देखिए, आपको बस टेकआउट गूगल सॉरी आपको जो है टेकआउट डॉट गूगल डॉट कॉम पर जाना होगा और फिर वह अपने गूगल अकाउंट में लॉगिन करना होगा। फिर जो है क्रिएट अ न्यू एक्सपर्ट पर क्लिक करना होगा। तो आपको एक नया एक्सपर्ट क्रिएट करना होगा। उसके बाद जो है क्रिएट अ न्यू एक्सपर्ट पर क्लिक करने के बाद अब आपको आपके सारे गूगल डाटा चेक बुक्स के साथ लिस्ट में नजर आएगा। यहाँ पर आपको गूगल फोटो के अलावा बाकी अन्य डाटा लिस्ट को डीसेलेक्ट करना पड़ेगा। गूगल फोटोज को सेलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको डिलीवरी मेथड को सेलेक्ट करना होगा। इसमें आपको आपके डाउनलोड लिंक जो है आपके ईमेल पर प्राप्त होगा, या फिर आप अपने गूगल फोटोज के कलेक्शन को किसी भी अन्य क्लाउड स्टोरेज पर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। डाउनलोड लिंक को सेलेक्ट करने पर आपको आपका डाउनलोड लिंक आपके ईमेल पर प्राप्त होगा, यानी कि आपके ईमेल पर जो है एक लिंक भेजा जाएगा जिससे आप उन सारी डॉक्यूमेंट, सारी फ़ोटोज़ को डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ आप डाउनलोड लिंक के साइज़ को भी आप जो है तय कर सकते हैं कि आप किस क्वालिटी में, किस साइज़ में आप उसको डाउनलोड करना चाहते हैं। यदि आपका कुल डाउनलोड डाटा 20 जीबी का हुआ तो आप डाउनलोड लिमिट 1 जीबी का कर लीजिए। फिर आपको 20 अलग-अलग डाउनलोड लिंक आपके ईमेल पर प्राप्त होगा।